दोस्तों 25 जनवरी को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के किंग खान यानी Shahrukh Khan की फिल्म पठान, जिसने बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा रखा है। फिल्म को रिलीज हुए आज चौंतीसवां दिन चल रहा है और फिल्म की कमाई रुकने का नाम नहीं ले रही है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पठान फिल्म के पूरे चौंतीस दिनों के world wide box office collection के बारे में। इंडिया में फिल्म की अभी तक टोटल कलेक्शन कितनी हो चुकी है, तो वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन इससे पहले अगर आप लोग बॉलीवुड के किंग खान यानी Shahrukh Khan को एक अच्छा अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दें और साथ ही साथ हमारे चैनल को भी लाजमी से सब्सक्राइब कर लें। अब यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें फिल्म पठान की, तो दोस्तों बताता चलूं कि सबसे बड़ा रिकॉर्ड अब खतरे में है, क्योंकि हिंदी में बाहुबली टू ने 510 करोड़ रुपए कमाए थे और Shahrukh Khan की फिल्म पठान इस रिकॉर्ड के बिल्कुल नज़दीक पहुंच चुकी है। दो से तीन दिन में बाहुबली टू का 510 करोड़ का हिंदी में रिकॉर्ड टूट जाएगा। लेकिन अगर मैं बात करूँ फिल्म के अभी तक के Box Office Collection की, तो मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि सिद्धार्थ आनंद की डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी, जिसका बजट लगभग अढ़ाई सौ करोड़ रुपए का था। तो वहीं फिल्म को पूरे वर्ल्ड में लगभग आठ हजार स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। फिल्म ने अपने पहले ही दिन जहां इंडिया से सत्तावन करोड़ रुपए की नेट कलेक्शन कर ली थी, तो वहीं फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में 107 करोड़ रुपए की कलेक्शन कर दिखाई थी। इसके बाद पठान फिल्म ने अपने पहले 30 दिनों में 520 करोड़ 16 लाख रुपए इंडिया से कमा लिए थे, तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1004 करोड़ रुपए हो चुका था। इकतीसवें दिन फिल्म ने कमाए एक करोड़ दो लाख रुपए और बत्तीसवें दिन फिल्म का कलेक्शन रहा लगभग दो करोड़ रुपए का था और तैंतीसवें दिन फिल्म ने कमाए लगभग दो करोड़ पचास लाख रुपए। तो फिल्म ने अपने पहले तैंतीस दिनों में 523 करोड़ 70 लाख रुपए इंडिया से कमा लिए थे, तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 1020 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुका था। बात करूं दोस्तों चौंतीसवें दिन यानी आज की, तो दोस्तों ये फिल्म आज भी इंडिया से लगभग 80 लाख रुपए कमा रही है और फिल्म ने अपने पहले चौंतीस दिनों में 526 करोड़ 80 लाख रुपए इंडिया से कर रही है। तो वहीं फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 1022 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुका होगा।
दोस्तों अगर आप लोगों ने भी Pathaan Movie देखी है, आप लोगों को कैसी लगी है, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।